नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Kids Learning सुपृति चौधरी में जहां हम लेकर आते हैं आपके लिए रोचक और ज्यानवर्धक सामाने ज्यान की बाते तो चलिए शुरू करते हैं आज का सफर ज्यान की दुनिया में मैं हूँ आपकी दोस्त सुपृति चौधरी और हम साथ में करेंगे ज्यान की खोज SC के साथ Think Tank GK में आपका स्वागत है GK प्रश्न और उत्तर Kelvin में मानक कमरे का तापमान क्या है? सही उत्तर है 98 की विश्यांतर का पर्यायवाची शब्द चुनिये सही उत्तर है घुमावदार निम्न लिखीत में से कौन सा आधार का गुण नहीं है? सही उत्तर है वे नीले लिटमस को लाल कर देता है भारत में राष्टे आई का अनुमान किसके द्वारा तयार किया जाता है? सही उत्तर है केंद्रे संक्षीक संगठन MS वर्ड का एक उदाहरन है सही उत्तर है अनुप्रयोग प्रक्रिया सामगरी वैदिक आरियो का मुख्य भोजन था सही उत्तर है दूद और उसके उत्तपाद करक्रेखा भारत के किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है सही उत्तर है ओडिसा कंट्रोल शिफ्ट और आल्ट को कूजी कहा जाता है सही उत्तर है संशोधक ऐसी के साथ थिंग टैंक जीके में आपका स्वागत है सामाने जागरुकता पर जीके प्रश्न और उत्तर फैदो मीचर का उपियोग मापने के लिए किया जाता है सही उत्तर है सागर की गहराई सबसे तेज शाट हैंड राइटर थे सही उत्तर है डॉक्टर जी डी बीस्ट एपसम इंगलेंड से संभंधित स्थान है सही उत्तर है घुरदोर गॉल्फ खिलाडी विजय सिंग किस देश के हैं सही उत्तर है फीजी 6 महिने दिन और 6 महिने रात देश का नाम सही उत्तर है नार्वे एक व्यक्ति एक राज एक नेता की नीती थी सही उत्तर है हिटलर छटे एशिय प्रशांत मंतरिस्तरिय समेलन का उद्गातन कौन करेगा सही उत्तर है व्यक्ति या नाइडू एसी के साथ थिंग टैंक जीके में आपका स्वागत है जानवरों और पशुओं का सामान ज्यान के प्रश्न और उत्तर नीमनी लिखीत में से किस में कोई कांकाल नहीं है सही उत्तर है जेली मचली भिंडावास पक्षी अभ्यारन बीबी एस किस राज्य में स्थित है सही उत्तर है हर्याना किस जानवर की याददाश सबसे खराब होती है सही उत्तर है हाथी किसी वी जीवित प्राणी में कौन सा जानवर सबसे तेज ध्वनी उत्पन कर सकता है सही उत्तर है कुबड़ा वेल नीमनी लिखित में से कौन सी सची मचली नहीं है सही उत्तर है चूसने वाली मचली अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेर करना ना भूलें और ऐसे ही और रोचक और ज्यानवर्धक वीडियो के लिए केस लर्निंग सुपृती चौधरी को सबस्क्राइब जरूर करें मैं हो सुपृती चौधरी और हम फिर मिलेंगे एक और ज्यानवर्धक वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद